दर्शकों, नमस्कार। हमारे शरीर में जितने भी अंग हैं, प्रत्यंग हैं, जो भी प्रणालियां हैं, कार्य प्रणालियां, उन सब का अपना अपना महत्व है। वैसे ही एक दांत है, दांतों का हमारे शरीर के लिए क्या महत्व है? वैसे देखा जाए, ये पाचन प्रणाली जो शरीर की है, उसका ही एक अंग है दांत। अगर सबसे पहला काम पाचन प्रणाली का जो शुरू होता है, वो दांतों से होता है। जो भी हम गिजा खाते हैं, जो भी पदार्थ खाते हैं, भोज्य पदार्थ, वो पहले दांतों से उनको निपटना पड़ता है, फिर जाके हमारे पाचन प्रणाली के अगले हिस्सों में जाता है। दांतों का महत्व सिर्फ इतना ही नहीं है कि एक पाचन प्रणाली का ये अंग है, इसके अलावा दांतों से हम अनेक काम करते हैं। जिस शरीर की जो हमारी सौंदर्य है चेहरे का, ये भी दांतों से बना है। अगर हमारे मुंह में दांत ना होए तो हमारा चेहरा कैसा हो जाएगा? जो हम बात करते हैं, जितना भी हम सुंदर सुंदर बोलते हैं, अगर दांत ना होंगे तो हम कैसे बोल पाएंगे? इसके अलावा भी इनके अनेक प्रकार का और भी महत्व है। इसलिए दांतों के महत्व को देखते हुए इनकी रक्षा करना, इनकी तरफ ध्यान देना बहुत आवश्यक है। दांतों का और क्या महत्व है, इसकी किस प्रकार रक्षा की जाती है और आज की आधुनिक विज्ञान जो है, आधुनिक चिकित्सा विज्ञान में किस प्रकार हम और अच्छे तरीके से इन दांतों का रोग निवारण कर सकते हैं और इनकी रक्षा कर सकते हैं, आइए इन सब के बारे में जानते हैं। और इस पर बताने के लिए आज हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं डॉक्टर राकेश गुप्ता जी, जो गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज जम्मू है, उसके प्रिंसिपल हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। वैसे देखा जाए, आपका तो बहुत लंबा जीवन का अनुभव है और जो सर्विस कैरियर है, 40 वर्ष से आप सेवा कर रहे हैं इसी क्षेत्र में, दंत रोग की चिकित्सा में। और पिछले 10-20 वर्ष से तो आप नए जो डॉक्टर बनते हैं, उनको भी पढ़ा रहे हैं, शिक्षा दे रहे हैं। और आपने कई क्षेत्रों में स्पेशलाइजेशन भी की है, अनेक आपको प्रकार के अनुभव हैं, खासकर दंत की रक्षा कैसे की जाती है, दंत रोग क्या होते हैं और इनकी केयर कैसे करनी है। डॉक्टर साहब, आप गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज जम्मू में लगे हैं, तो आज के जो आधुनिक चिकित्सा विज्ञान है, मॉडर्न मेडिकल साइंस है, इसमें किस प्रकार की फैसिलिटी, सुविधाएं हैं और किस प्रकार के ट्रीटमेंट, इलाज दिए जाते हैं दांतों की रक्षा के लिए?
सबसे पहले आपका और दूरदर्शन का अत्यधिक धन्यवाद।
अ, हमारा जो इंस्टीट्यूट है, जो डेंटल कॉलेज जम्मू है, ये एक टर्शरी इंस्टीट्यूशन है यूनियन टेरिटरी जम्मू का, जम्मू कश्मीर का।
जी।
इसमें हमारे डेंटिस्ट्री में हमारे नौ स्पेशलाइजेशंस होते हैं और हर एक स्पेशलाइजेशन का एक एक डिपार्टमेंट होता है। तो डेंटल स्पेशलिटीज़ में सबसे पहले हमारी जो स्पेशलिटी होती है वो डायग्नोसिस और रेडियोलॉजी और ओरल मेडिसिन, ये एक स्पेशलिटी है। उसमें कोई भी जो हमारा पेशेंट जो जो भी आएगा उसको वहाँ पे देखा जाता है, उसकी डिजीज़ पर कौन सी डिजीज़ है, क्या है, कौन सी उसके इन्वेस्टिगेशन करवानी है, वो सब वहीं पे की जाती है। उसके बाद जो हमारे बाकी जो आठ डिपार्टमेंट्स हैं, वो डिपार्टमेंट उन सब आठ डिपार्टमेंटों में उनको भेजते हैं।
मैं जिस प्रकार के उसमें प्रॉब्लम जो है उसी प्रकार के डिपार्टमेंट दिया जाता
प्रॉब्लम्स हैं। हाँ। उसके बाद हमारे जो दूसरी स्पेशलिटी है वो ओरल मैक्सिलोफेशियल सर्जरी है।
है। जी।
जितने भी आपके मुंह के दांत निकालने का काम करना है, या दांत कई बार फंस गए होते हैं, इम्पैक्टेड हैं, या रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हैं, या ट्यूमर्स हैं, कैंसर्स हैं, हड्डियां टूट गई, जबड़े टूट गई हैं, वो सब के सब इलाज जो है उस डिपार्टमेंट में किए जाते हैं। उसके अलावा हमारा तीसरा डिपार्टमेंट जो है मसूड़ों का डिपार्टमेंट है, जिसको जिसको पेरियोडोंटोलॉजी कहते हैं।
गम्स।
उसमें जितने भी प्रॉब्लम्स हैं गम्स की डिजीज़ की, ब्लीडिंग की, या दांत हिल रहे हैं, वो सब के सब इलाज जो हैं उस डिपार्टमेंट में किए जाते हैं। उसके अलावा जो नेक्स्ट डिपार्टमेंट हमारा है वो कंजर्वेटिव डेंटिस्ट्री और एंडोडोंटिक्स है। दांतों में कैविटीज़ जिसमें बनती हैं और या किसी को एक्यूट पेन हो रही है दांतों में, तो वहाँ पे फिलिंग्स और एंडोडोंटिक्स ट्रीटमेंट जो है, रूट कैनाल जिसको कहते हैं, आरसीटी, वो उसी डिपार्टमेंट में की जाती है।
आरसीटी।
उसके अलावा नेक्स्ट जो डिपार्टमेंट है वो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं यंग, जिनके दांत टेढ़े मेढ़े होते हैं, उनकी शक्लें अजीब सी हो जाती हैं, टेढ़े मेढ़े दांत, तो वहाँ पे उनका इलाज किया जाता है, उनको सीधे दांतों को सीधा किया जाता है, उनका फेशियल प्रोफाइल ठीक किया जाता है। उसके फिर हमारा डिपार्टमेंट है ओल्ड एज डिपार्टमेंट, या जिनके बिल्कुल ही दांत निकल गए होते हैं, जिनको डेंचर्स चाहिए, या हाँ, निकल गए, हाँ, या यंग पेशेंट है जिनके भी, उनके भी दांत निकल गए हैं, जिनको पार्शियल डेंचर्स चाहिए या जिनको फिक्स दांत चाहिए, वो सब के सब वो डिपार्टमेंट है प्रोस्थोडोंटिक्स जिसको हम कहते हैं।
परमानेंट दांत जिनके खत्म हो
उसके बाद हमारा एक बच्चों का डिपार्टमेंट होता है। जब बच्चा पैदा होता है और चौदह साल तक जितनी भी उसको दांतों की प्रॉब्लम है, चाहे मसूड़ों की है, चाहे फिलिंग की है, चाहे रूट कैनाल की है, चाहे उसको ट्रामा हुआ है, चाहे दांत टेढ़े मेढ़े आ रहे हैं, वो सब के सब इलाज बच्चों को उस डिपार्टमेंट में किया जाता है। और उस डिपार्टमेंट में जो बच्चे जो स्पेशल चिल्ड्रंस हैं, स्पेशली एबल्ड चिल्ड्रन हैं, जिनको डिफरेंट किस्म की प्रॉब्लम्स हैं, उन सब को भी उसी डिपार्टमेंट में ट्रीट किया जाता है।
डॉक्टर साहब जी, आपका ही डिपार्टमेंट है, आपकी एमडीएस भी इसमें है, पीडियाट्रिक्स और प्रिवेंटिव।
हाँ, हाँ, बिल्कुल, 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 आप, आप, आपने ठीक फरमाया।
जी, जी, जी।
उसके अलावा हमारा फिर एक डिपार्टमेंट है ओरल पैथोलॉजी, जिसमें पेशेंट को पैथोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशंस, बायोप्सीज वगैरह वगैरह सब उसी डिपार्टमेंट में। एक हमारा पब्लिक हेल्थ डेंटिस्ट्री डिपार्टमेंट भी होता है, जो पूरा रिमोटेस्ट एरिया जितने भी हैं जम्मू प्रोविंस में, उन सब में सब जगह जाते हैं, कैंप लगाते हैं, एजुकेट करते हैं, मोटिवेट करते हैं, उनका ट्रीटमेंट भी करते हैं।
जी। बैकवर्ड एरिया जिसे कहें, ट्रीटमेंट भी करते हैं,
और उसके अलावा उन्होंने अपने डिपार्टमेंट के अंदर अपना टोबैको सेसेशन सेंटर भी बनाया हुआ है, जो पेशेंट रेफर्ड होके आता है कि इसको और इसकी वजह से तंबाकू की वजह से ओरल कैंसर होने के चांसेस हैं, वो वहाँ पे उनको मोटिवेट करते हैं, उनको डिमॉन्स्ट्रेट करते हैं, उनको एजुकेट करते हैं। वो उस डिपार्टमेंट का काम है। तो ये हमारी नौ डिफरेंट किस्म की स्पेशलिटी हैं। अब टेक्नोलॉजी समय चेंज हो गया है वो हमारा टर्शरी इंस्टीट्यूशन है, नए कंसेप्ट, नई टेक्नोलॉजी है।
जी।
एक समय था कि जब हम रूट कैनाल करते थे तो मल्टीपल विजिट्स इन्वॉल्व होती थी,
बार बार मरीज को आना पड़ता
पेशेंट को बार बार आना है, उसको बहुत मुश्किल होता था क्योंकि समय निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है।
जी, जी।
अब with the advancement of tools and advancement of skills, नए नए टूल्स आने से अब सिंगल सीटेड सिटिंग आरसीटी हो जाती है।
जी, जी। आरसीटी हो जाती है।
हाँ, कहीं पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो डबल टू सिटिंग हो गई, पर मैक्सिमम केसेस में सिंगल सिटिंग आरसीटी हो जाती है।
डॉक्टर साहब, आरसीटी और फिलिंग दो चीजें होती हैं, ये एक ही बार हो जाती हैं दोनों?
आ, जब आरसीटी हो जाएगी उसके बाद उसी समय वो फिलिंग भी हो जाएगी।
पहला तो
हाँ, उसके उसके बाद उसके बाद उसके ऊपर अगर दांत का स्ट्रक्चर कमजोर हो गया है तो उसके ऊपर कैप लगाते हैं हम।
जी, जी।
वो उसके बाद में होती है, वो कुछ समय के बाद, दो तीन दिन के बाद हम करते हैं। तो इसके अलावा हमारा जो सर्जिकल डिपार्टमेंट है उसमें भी जितने किसी का जबड़ा टूटा है, किसी का कुछ कैंसर है, ट्यूमर है, वो सब के सब बोन प्लेटिंग, बोन इम्प्लांट, सब सब चीज़ें जो हैं हम।
उसमें करते हैं।
ओरल कैंसर का भी ट्रीटमेंट यहाँ पे हो रहा है जम्मू डेंटल कॉलेज में?
डेंटल कॉलेज में नहीं, इसमें ट्रॉमा केसेस खासकर हम ज़्यादा करते हैं। ओरल कैंसर में हम डायग्नोज करते हैं और जो प्री कैंसरस लीजन्स हैं उसके लिए हम ट्रीटमेंट कर रहे हैं। उसके लिए हम डेफिनेटली हमारा ओरल मेडिसिन जो डिपार्टमेंट है वही ट्रीटमेंट प्रोवाइड करता है। तो प्री कैंसर लीजन अगर इग्नोर कर देंगे तभी कैंसर लीजन मुंह के अंदर पैदा होंगे। तो उसके
अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्यवश अगर किसी को ओरल कैंसर हो गया है, तो उसका इलाज कहाँ पे, जम्मू में होगा या बाहर आप रेफर
जम्मू में होगा। जम्मू में हमारे अब तो काफ़ी इंस्टीट्यूशंस हैं हमारे। पहले तो हम अपने से इनिशिएट करते हैं, फिर हमारे मेडिकल कॉलेज में अब तो कैंसर इंस्टीट्यूशन भी खुलने वाला है, तो वो मेडिकल कॉलेज में डिपार्टमेंट है इसका, तो हम वहीं पे उनको रेफर करते हैं। तो लेकिन अगर हम प्री कैंसरस लेवल पे ही अब उनको ट्रीटमेंट दे दें तो ये सब की सब चीज़ें की नौबत नहीं आती है। इसलिए हमारा वो जो ओरल मेडिसिन डिपार्टमेंट इसके काफ़ी ध्यान रखता है। इसके अलावा जो हमारा ऑर्थोडोंटिक्स डिपार्टमेंट है, काफ़ी हद तक वो फिक्स ब्रेसेस, एलाइनर्स, अब नया कंसेप्ट आ गया एलाइनर्स का। आगे तारे लगाते थे, मुंह के अंदर सामने नज़र आती थी।
जी, जी।
अब ऐसी टेक्निक आ गई है कि आपको तारे लगेंगे नहीं, आपको नज़र नहीं आएगा और आपके दांत अपने आप ठीक हो जाएंगे, मुंह के अंदर लगाते हैं।
वो नेचुरली दिखाई देगी कि पहले
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। और हम पहले उसका इंप्रेशन लेते थे, अब कैड कैम टेक्नोलॉजी आ गया है, अब आपको इंप्रेशन नहीं लेना है, आपकी स्कैनिंग होगा।
जी।
नहीं तो इंप्रेशन ही पेशेंट के लिए जो हम मसाला लगा के मुंह में नाप लेते थे, इतना इरिटेबल होता था, patient never used to like it, उसको पसंद नहीं आता था। लेकिन अब टेक्नोलॉजी, आपके मशीन्स इतनी एडवांस आ गई हैं, वो खाली वो स्कैन कर देंगी, उसके मुताबिक चीज़ बन के आएगी और लग जाएगी उसके अंदर। इतनी एडवांसमेंट हो गई है। वो चीज़ हमने प्रपोज कर रहे हैं लाने के लिए अपने इंस्टीट्यूशन में भी कैड कैम मशीन बहुत जल्दी। इसके अलावा हमारे सीबीसीटी मशीन भी बहुत जल्दी हमारे इंस्टीट्यूशन में आने, आने वाली है और टेंडर हो गया है, उसका फाइनेंशियल बिड भी अप्रूव हो गया है, विद इन फ्यू मंथ्स, एक दो महीने के अंदर आ जाएगी। उसका फ़ायदा क्या है? उसका फ़ायदा है कि जो हम दांत परमानेंट किसी के निकल जाते हैं, फिक्स दांत लगाने हैं, इम्प्लांट्स लगाने हैं, हमें हड्डी की डेप्थ कितनी है कि वो इम्प्लांट उसमें लग पाएगा या नहीं लग पाएगा, वो मशीन से हम देख पाते हैं थ्री डी पिक्चर के साथ।
डॉक्टर साहब, ये कॉलेज और हॉस्पिटल दोनों साथ साथ में है।
बिल्कुल।
नए डॉक्टरों को भी बनाया जाता है, नए बच्चों को पढ़ाया जाता है, स्टूडेंट्स को, और साथ में रोगियों का इलाज भी किया जाता है आपके हॉस्पिटल में। इसमें कितनी क्षमता है, कैपेसिटी कितनी है, रोज के कितने मरीज आते हैं और कितने मरीजों के लिए ये हॉस्पिटल कारगर है, देख सकते हैं?
अ, हमारे पास चार सौ से पाँच सौ मरीज आ रहे हैं, एवरेज थ्री फिफ्टी टू फोर hundred.
अच्छा।
बट कई दिनों पे तो पाँच सौ भी हो जाता है। थ्री फिफ्टी टू फाइव फोर hundred O P D patient हर दिन आता है हमारे पास।
तो क्षमता कितनी है आपके हॉस्पिटल की, कितने मरीज आ सकते हैं? और
आ, आ, आ सकते हैं, उसमें कोई नहीं, जितने ज़्यादा आ जाएं हमें, क्योंकि हमारे पास स्टेट ने, गवर्नमेंट ने हमारे पास काफ़ी डॉक्टर साहिबान दिए हैं एंड उनको काम करना है, जितने लोग आएंगे उनका काम करना है, उसमें ऐसा कोई इशू नहीं है। क्योंकि हमारे पास जो डेंटल यूनिट्स हैं, डेंटल फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, वो बहुत हद तक जितने भी हज़ार तक भी आ जाएं, पंद्रह सौ तक भी आ जाएं, हम उनको प्रोवाइड कर पाएंगे, क्योंकि इतना इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास सारे।
डॉक्टर साहब, अगर किसी पेशेंट का आपके ट्रीटमेंट से संतुष्ट नहीं है, क्या वो कहीं शिकायत कर सकता है, कंप्लेन सकता है?
हाँ, ये हाँ, इसमें एक तो पहले अपने इंस्टीट्यूशन में ही कंप्लेंट बॉक्स है, हॉस्पिटल में भी कंप्लेंट बॉक्स है, फिर हमारे वेबसाइट में ग्रीवेंस के लिए।
इसका कोई सेल है, कंप्लेंट सेल? जी। नहीं, व्यक्तिगत तौर पे किससे मिल सकता है हॉस्पिटल में?
हाँ, वो हमारे सबसे पहले तो उस डिपार्टमेंट के हेड ऑफ डिपार्टमेंट को मिल सकता है, सबसे पहले तो उसी को मिलना है।
उसका जी जी।
फिर मेडिकल सुपरिटेंडेंट है डेंटल हॉस्पिटल का, जो उसके बाद वहाँ पे भी नहीं रिजॉल्व होगा तो मेरे पास तो किसी समय भी को, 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 कोई भी आके मिल सकता है।
जी जी, आपके सामने तो दरवाजा खुले हैं। तो डॉक्टर
बाकी हम, हमारे वेबसाइट में ईमेल आ जाती है, हम इमीडिएटली उसका रिस्पॉन्ड करते हैं।
जी जी। जी जी।
और आजकल वैसे भी हमारे आ, किसी को ज़रा भी हो तो गवर्नर साहब की ईमेल ग्रीवेंस सेल में आती है, तो आती है, उस, उसका भी हम उनको सोल्यूशन।
ग्रीवेंस सेल जो एलजी के लिए। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत अच्छी जानकारी उपलब्ध करवाई है हमारे दर्शकों को। और कभी भी उनको अगर दांतों की प्रॉब्लम होगी तो आपके पास जरूर आएंगे और उधर से संतुष्ट होके जाएंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हम आपका भी बहुत शुक्रिया। हम चाहेंगे कि लोगों की सेवा हम कर पाएँ जिनके लिए हम बैठे हैं यहाँ पे।
जी जी। जी जी।
Thank you.
दर्शकों, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और साथ में इस पर जरूर अमल कीजिए जो डॉक्टर साहब ने बताया है। बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.